जाती जाती के लोग क्यों हुलड मचाती हैं और देश देश के लोग व्यरत बाते क्यों सोच रहें यहोवा के और उसके अभिशित के विरूत पित्वी के राजा मिलकर और हाकिम वापस में समती करके कहते हैं के आओ हम उनके बंधन तोड़ डाले और उनकी रस्सियों अपने ऊपर से उतार दे के वो जो स्वर्क में विरासमान है हसेगा प्रभू उनको ठर्थो में उडाएगा तब वो उनसे ख्रोध करके पाते करेगा और ख्रोध में कहकर उनने खबरा देगा के मैल तो अपने ठहराए हुए राजा को अपने पविक परवत्सियों ने किया जगती पर बैठा चिकाओ मैं स्वचन का प्रचार करूंगा जो यहुआ ने मुझसे कहा तो मेरा पूत्रा है आज तु मुझसे उतनुआ मैं स्वचन का प्रचार करूंगा जो यहुआ ने मुझसे कहा तो मेरा पूत्रा है आज तु मुझसे उतनुआ मुझसे मां और मैं जाती जाती के लोगों कोक तेरी संपत्ती होने के लिए और दूर दूर के देशों को तेरी निजब मुझसे बनने के लिए के लिए दे दूगा तो ने लोहे के दंडे से तुखड़े तुखड़े करे करेगा तो कुम्हार के बरतन की नाई उन्हें चिकना चुल कर डालेगा इसलिए अब है राजाओ तो दिमान बनो है प्रिथ्वी के न्यायों ये उपदे श्क्रैन करो करते हुए यहो आखी उपास ना करो और कापते हुए मगन हो पुठर को चुओ ऐसा ना हो के वोक रोद करे और तुम अगई में ना शो जाओ क्यों कि शंबर में उसका क्रोध बढ़कने को है धन्ये में जिनका भरोसा उस पर है करते हुए करते हुए यह झाल